हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Rathore electric work centre YouTube channel. दोस्तों, आज मेरी शॉप पर यह 30 इंच फोर ब्लेड का सीलिंग फैन रिपेयर होने के लिए आया है, तो हम इसे रिपेयर करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम इसे सीरीज लैंप के द्वारा चेक करेंगे कि इसके कनेक्शन कंटिन्यूटी दिखा रहे हैं या नहीं। तो सीरीज लैंप जल रहा है दोस्तों, इसमें कोई कंटिन्यूटी नहीं है। चलिए दूसरी ओर चेक करते हैं तो इसमें कंटिन्यूटी है, पर दोस्तों इस दूसरे कनेक्शन में कंटिन्यूटी नहीं है और इसमें भी कंटिन्यूटी नहीं है। इसका सीधा अर्थ यह है दोस्तों कि इसकी मोटर जल चुकी है, यह हमें दोबारा रिवाइंडिंग करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इसे रिवाइंडिंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। तो दोस्तों हम इसमें लगे इस पाइप के नट को इस प्रकार से खोल लेते हैं और इसके पाइप को इससे अलग कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों हम इसमें लगे इस कंडेंसर कनेक्टर को भी इस शाफ्ट से बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों इसके बाद दोस्तों हम एक मार्कर पेन से मार्क लगा लेते हैं। तो दोस्तों हमने बॉडी पर मार्क लगा लिया है। दोस्तों इसी मार्क पर रिवाइंडिंग रिवाइंडिंग करने के बाद हम दोनों कवर को एक साथ जोड़ेंगे और इसके स्क्रू को कसेंगे। दोस्तों यदि आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है। दोस्तों देखिए इसकी बाइंडिंग काफ़ी हीट हो गई है। हीट होने की वजह से दोस्तों इसके कनेक्शनों के यहाँ से यह फैन की मोटर जल गई है। तो दोस्तों हम इस फैन के स्टेटर को इस प्रकार से बाहर निकालते हैं। दोस्तों यदि बाहर नहीं निकलता है तो शाफ्ट पर हम थोड़ा सा ऑयल डाल लेते हैं, तेल डाल लेते हैं, तो यह ढीला हो जाता है। और इसके बाद दोस्तों हम एक लोहे की राड की सहायता से इस प्रकार से ऊपर से ठोकर लगाते हैं तो यह कवर बड़ी आसानी से बाहर निकल आता है।
तो दोस्तों कवर बाहर निकल आया है, पर दोस्तों इसमें यह बेरिंग लगा हुआ है, यह बेरिंग बाहर नहीं निकला है। दोस्तों बेरिंग निकालने के लिए हमें Bearing Remov Puller की आवश्यकता पड़ेगी, तो हम पुलर के द्वारा इस बेरिंग को बाहर निकालेंगे। दोस्तों यदि आप इस पुलर को परचेस करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप चाहें तो इसे अमेज़न के द्वारा परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों यह काफ़ी अच्छा Bearing Remov Puller है। इसकी सहायता से हम बड़ी ही आसानी से किसी भी स्टेटर में फंसे हुए बेरिंग को आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इस बासठ जीरो दो नंबर के बेरिंग को बड़ी ही आसानी से बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों हम इसकी पुरानी बाइंडिंग को एक कटर की सहायता से इस प्रकार काटेंगे और इस बाइंडिंग को काटने के बाद हम दोबारा इस स्टेटर में बाइंडिंग को करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इस 30 इंच 4 ब्लेड एल्यूमिनियम बाइंडिंग का डाटा आपको दूंगा, तो आप इसी डाटे से इस फैन के स्टेटर की बाइंडिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने कटर से इसकी बाइंडिंग को काट लिया है। यह दोस्तों ऊपर रनिंग कॉइल की बाइंडिंग रहती है, तो हम इस प्रकार से रनिंग कॉइल और स्टार्टिंग कॉइल दोनों कॉइलों की बाइंडिंग को स्टेटर से बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों यह बाइंडिंग निकालना बड़ी ही आसान है, पर दोस्तों जो लोग नए हैं इस फील्ड में वे नहीं जानते हैं कि बाइंडिंग को कैसे निकाला जाता है। यह सब मैं उन्हीं के लिए दिखाने के लिए वीडियो मैं डाल रहा हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से हम पुरानी बाइंडिंग को बाहर निकाल लेते हैं और बाइंडिंग निकालने के बाद दोस्तों हम इसमें नई बाइंडिंग करेंगे। तो जल्दी से हम इसकी बाइंडिंग निकाल लेते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने रनिंग और स्टार्टिंग दोनों वायर को बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों हम इसमें पीवीसी पेपर लगाएंगे, जो कि 7 नंबर का पीवीसी पेपर है। यह पेपर दोस्तों कई नंबरों में आता है, जिसे हम पाँच नंबर पीवीसी पेपर, सात नंबर पीवीसी पेपर, दस नंबर पीवीसी पेपर, इसे दोस्तों हम फिल्म पेपर कहते हैं। पर दोस्तों इस फैन में हम सात नंबर फिल्म पेपर का उपयोग कर रहे हैं। तो दोस्तों फिल्म पेपर को स्टेटर में किस प्रकार से लगाया जाता है, इसका प्रोसेस भी मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस प्रकार से पेपर को काटते हैं और इस प्रकार से पेपर काटने के बाद दोस्तों इस प्रकार से इस, इस चाकू की सहायता से हम इस प्रकार से पेपर की कटिंग करते हैं और बड़ी ही आसानी से हमें एक नाप के पेपर मिल जाते हैं। तो जल्दी से हम पेपर काट लेते हैं। तो देखिए मैंने पेपर काट लिए हैं। अब दोस्तों इस प्रकार से यू टाइप में फोल्ड करके हम इसकी स्लॉट में पेपर को इस प्रकार से लगाते हैं और इसका नाप तैयार करते हैं। अब चलिए दोस्तों हम इसकी कॉलर को इस प्रकार से बनाते हैं और दोनों अंगूठों की सहायता से मोड़कर इस कॉलर को बना लेते हैं और स्लॉट में लगाकर देखते हैं। तो देखिए यह कलर अच्छी तरह से लग गई है। अब चलिए यदि पेपर बड़ा होता है तो उसे छोटा कर लेते हैं और दूसरी ओर की भी कॉलर को इस प्रकार से अंगूठों की सहायता से प्रेस करके हम पेपर को मोड़ लेते हैं और दोनों ओर की कॉलर बना लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों हमारा नाप बन गया है। इसी नाप के अनुसार दोस्तों हम इसमें सभी स्लॉटों में पेपर लगाते हैं। तो चलिए पेपर लगा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने सभी स्लॉटों में पेपर लगा लिए हैं। इसमें दोस्तों कुछ स्लॉटें स्टार्टिंग की छोटी हैं और कुछ स्लॉटें स्टार्टिंग की बड़ी हैं। तो जो स्लॉट बड़ी हैं वे स्टार्टिंग की हैं और जो स्लॉट छोटी हैं वे रनिंग की हैं। तो दोस्तों हम रनिंग कॉइल की इन स्लॉटों से इन पेपरों को निकाल लेते हैं, तब जाकर हम स्टार्टिंग कॉइल की बाइंडिंग कर सकेंगे। तो रनिंग के पेपर हमने निकाल लिए हैं। अब दोस्तों इस छेद के सामने हम स्टार्टिंग कॉइल की बाइंडिंग करेंगे। तो दोस्तों हम स्टार्टिंग कॉइल की बाइंडिंग का डाटा आपको बता देते हैं। दोस्तों इसकी जो लंबाई है वो पंद्रह इंच है और इसका गेज पैंतीस नंबर है। और दोस्तों इसमें मैंने 190 टर्न लगाए हैं। दोस्तों, यह एल्युमिनियम बाइंडिंग है। एल्युमिनियम बाइंडिंग में दोस्तों यह मैंने डाटा बनाया है और यह काफ़ी अच्छा डाटा है। दोस्तों, यदि इस डाटे से हम फैन की बाइंडिंग करते हैं तो फैन काफ़ी अच्छी तरह से घूमता है और काफ़ी लंबी सर्विस भी देता है। तो दोस्तों, एक बार फिर मैं आपको इसकी बाइंडिंग का डाटा आपको बता देता हूँ। दोस्तों, यह 35 नंबर से बाइंडिंग मैं कर रहा हूँ। इसकी कॉइल की लंबाई 15 इंच है और इसमें 190 टर्न मैंने लगाए हैं। और दोस्तों, इसकी पिच 1 से 4 में 3 बार हम कॉइल को स्टेटर में बैठालते हैं। तो देखिए, 1 से 2 में हमने बैठा लिया है। अब देखिए दोस्तों, इस प्रकार से घुमाकर 1 से 4 में हम कॉइल को इस प्रकार से बैठालते हैं। दोस्तों, यदि पूरे वायर एक बार में स्लॉट के अंदर नहीं जाते हैं तो थोड़ा-थोड़ा करके भी हम वायर को स्लॉट के अंदर डाल देते हैं। और अब हम इस प्रकार से इस पीवीसी पेपर को काटकर ऊपर से यू टाइप में फोल्ड करके कॉइल के ऊपर इस प्रकार से लगा देते हैं। अब दोस्तों, हम दूसरी ओर की भी कॉइल को स्लॉट के अंदर डालेंगे। तो एक बार में यदि पूरे वायर नहीं जाते हैं तो हम थोड़े-थोड़े वायर करके भी स्लॉट के अंदर बिठा देते हैं। पर दोस्तों, इसमें काफ़ी सारी जगह है तो यह कॉइल बड़ी ही आसानी से स्लॉट में चली जाती है। दोस्तों, इस प्रकार से हम 1 से 4 में कॉइल को बिठा देते हैं। दोस्तों, इसमें कनेक्शन सीरीज कनेक्शन होंगे, जिसे हम 1 से 3 में कनेक्शन करना भी कहते हैं। यदि दोस्तों आप सीरीज कनेक्शन नहीं जानते हैं, 1 से 3 में कनेक्शन करना नहीं जानते हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करूंगा। अब देखिए दोस्तों, मैंने यह दूसरी कॉइल उठाई है। इसे दोस्तों हम इस प्रकार से पलट लेते हैं तो इसमें कनेक्शन ऑटोमेटिक हो जाते हैं। तो दोस्तों, एक कॉइल को हम सीधा लगाते हैं और एक कॉइल को हम उल्टा लगाते हैं तो कनेक्शन ऑलरेडी हो जाते हैं, हमें कनेक्शन करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। दोस्तों, मैंने इसमें विथ जॉइंट के कॉइल बनाई हैं। दोस्तों, आखिरी में एक पहली कॉइल का वायर और आखिरी कॉइल का वायर ही हमारे पास बचेंगे। तो दोस्तों, 1 से 4 में मैंने कॉइल को सेट कर लिया है। अब हम इस प्रकार से 1 से 4 में तीसरी बार इस प्रकार कॉइल घुमाकर हम सेट कर लेते हैं।
दोस्तों, इस प्रकार से कॉइल डालने के बाद ऊपर से हम यह यू टाइप का पेपर लगाकर इसे लॉक कर देते हैं। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें और वीडियो से यदि आपको कुछ सीखने को मिलेगा मिला हो तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत होती है। यदि आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा लगता है और वीडियो बनाने में काफ़ी मनोबल बढ़ता है। तो आप आपसे केवल एक ही अपेक्षा है कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए, मैंने दोनों कॉइल को स्टेटर में ऐड कर लिया है। इसी प्रकार दोस्तों हम कॉइल पूरी इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए, हमने सभी छः कॉइलों को इसमें ऐड कर लिया है और हमारे कनेक्शन भी बाहर निकल आए हैं। अब दोस्तों हम इसमें मेडिकल टेप लगाएंगे ताकि रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल आपस में शॉर्ट ना हो। तो दोस्तों, रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल आपस में शॉर्ट ना हो, इसके लिए दोस्तों हम इसमें यह मेडिकल टेप लगा लेते हैं। तो दोस्तों, मेडिकल टेप मैंने इस प्रकार से कॉइल को शॉर्टिंग से बचने के लिए लगाया है। आप चाहें तो इसमें लेदर पेपर का उपयोग भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने इसमें मेडिकल टेप लगा दिया है। दोस्तों, यदि आप मेडिकल टेप लगाना नहीं जानते हैं तो इस प्रकार से आप मेडिकल टेप बड़ी ही आसानी से स्टार्टिंग कॉइल में लगा लेते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार हम आगे वाली ओर भी मेडिकल को टेप को लगाएंगे। तो दोस्तों, मैंने स्टार्टिंग कॉइल का पूरा डाटा आपको बता दिया है। इसी डाटे को आप रखकर Coil Winding कर सकते हैं। अब दोस्तों, हमने दोनों ओर का मेडिकल टेप लगा लिया है और हमने रनिंग कॉइल के पेपर भी इसमें ऐड कर लिए हैं। अब दोस्तों, अब हम इस प्रकार रनिंग कॉइल को इसकी बाइंडिंग करेंगे। तो चलिए रनिंग कॉइल का भी डाटा आपको बता देते हैं। तो दोस्तों, रनिंग कॉइल की लंबाई 16 इंच है, इसका गेज 35 नंबर है और इसमें टर्न मैंने 190 टर्न ही इसमें भी लगाए हैं। और दोस्तों, इसकी पिच रहेगी 1 से 4 में 3 बार।
तो दोस्तों, एक से चार में इसकी पिच रहेगी। इसकी पिच एक से चार में तीन बार मुझे राउंड लगाना है। तो दोस्तों, इसका डाटा मैंने आपको बता दिया है। यदि आपने डाटा ध्यान से नहीं सुना है तो चलिए एक बार फिर मैं आपको रनिंग कॉइल का डाटा बता देता हूँ। दोस्तों, कॉइल की लंबाई मैंने 16 इंच रखी है। कॉइल का गेज मैंने 35 नंबर रखा है और इसमें टर्न 190 मैंने लगाए हैं। दोस्तों, इसकी पिच एक से चार में तीन बार रहेगी। दोस्तों, यदि आपको डाटा निकालना हो तो आप पुरानी बाइंडिंग जब काटते हैं तो उसी के आधार पर भी आप बाइंडिंग का डाटा निकाल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने रनिंग कॉइल को इस प्रकार से एक से तीन में लगा लिया है। अब हम इसमें यह सात नंबर पीवीसी पेपर काट कर यू टाइप में फोल्ड करके स्लॉट के ऊपर इस प्रकार से लगा देते हैं और कॉइल को लॉक कर देते हैं। अब दूसरी ओर का भी कॉइल दोस्तों हम इस प्रकार से थोड़ा-थोड़ा वायर करके इसमें ऐड करेंगे और स्लॉट के अंदर पूरे वायर डालने के बाद कॉइल को यू टाइप में पेपर को फोल्ड करके पेपर को स्लॉट के ऊपर लगा देते हैं। दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें। वीडियो को यदि आपको कुछ सीखने को मिलता है, कुछ जानकारी मिलती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस ज़रूर करें। इससे मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। अब चलिए दोस्तों, हम जल्दी से यह दूसरी रनिंग कॉइल भी स्टेटर में ऐड कर लेते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम कॉइल को उल्टा करके स्टेटर में ऐड करेंगे तो ऑलरेडी इसके कनेक्शन हो जाते हैं और एक से चार में इसकी पिच है। तो एक बार मैंने इस प्रकार से एक से चार में कॉइल को बैठा दिया है और इसी प्रकार दोस्तों हम कॉइल को मोड़कर एक से चार में दो बार कॉइल को इस प्रकार बैठाते हैं। अब चलिए जल्दी से हम इसको स्टेटर में ऐड करेंगे। तो इस प्रकार से हम इस प्रकार से एक से चार में दो बार कॉइल को सेट कर लिया है। अब इस प्रकार से फोल्ड करके एक से तीन में, माफ़ कीजिए एक से चार में तीन बार कॉइल को इस प्रकार से लगा लेते हैं। दोस्तों इसी प्रकार हम सभी छः कॉइलों को स्टेटर में ऐड करेंगे। तो दोस्तों मैंने स्टेटर में इस कॉइल को इस प्रकार से जल्दी से ऐड कर लिया है। इसी प्रकार दोस्तों हम सभी कॉइलों को, इन रनिंग कॉइलों को स्टेटर में ऐड करेंगे और यह यू टाइप का पेपर इसके ऊपर हम लगा देते हैं। तो फाइनली दोस्तों हमने दोनों कॉइलों को स्टेटर में लगा लिया है। अब सभी कॉइलों को हम स्टेटर में ऐड कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने सभी छः कॉइलों को, रनिंग कॉइलों को स्टेटर में ऐड कर लिया है। हमारी काफ़ी अच्छी फिनिशिंग स्टेटर में आई है। तो इस प्रकार से हम बाइंडिंग कर लेते हैं। अब चलिए दोस्तों हम इसके कनेक्शनों को भी कर लेते हैं। तो दोस्तों रनिंग कॉइल में हमने यह रेड वाले वायर का उपयोग किया है और स्टार्टिंग कॉइल में दोस्तों हमने ब्लैक वाले वायर का उपयोग किया है। अब चलिए दोस्तों हम इसकी टेपिंग कर लेते हैं, फिर इसके बाद आपको दिखाते हैं इसकी बाइंडिंग को कि हमारी बाइंडिंग कैसी लग रही है। तो दोस्तों देखिए मैंने इसकी बाइंडिंग कंप्लीट कर ली है और इसकी टेपिंग कर ली है। अब चलिए हम इसे सीरियल लैंप के द्वारा चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग कॉइल को चेक करते हैं। तो देखिए कंटिन्यूटी दिखा रहा है। अब रनिंग कॉइल को चेक करते हैं तो इसकी भी यह कंटिन्यूटी दिखा रहा है। अब दोस्तों हम इसे बॉडी शॉर्ट भी चेक कर लेते हैं। तो एक वायर हम कॉइल का और दूसरा बॉडी में टच करते हैं तो इसमें किसी प्रकार की कोई शॉर्टिंग नहीं है। अब दोस्तों हम इसमें इंसुलेशन कर लेते हैं। तो दोस्तों इंसुलेशन करना बहुत ज़रूरी है। इंसुलेशन करने से दोस्तों बाइंडिंग में वाइब्रेशन नहीं होता है और बाइंडिंग करते समय यदि कोई वायर कट छिल जाता है तो इस इस इंसुलेशन से उसकी भी सेफ्टी हो जाती है। दोनों ओर हमें इंसुलेशन करना चाहिए। दोस्तों अच्छी तरह से हम इंसुलेशन करेंगे, पर दोस्तों इंसुलेशन की मात्रा हमें ज़्यादा भी नहीं रखना चाहिए। इंसुलेशन ज़्यादा करने से फैन की स्पीड भी कम हो जाती है। तो दोस्तों इंसुलेशन की मात्रा हमें सीमित रखना चाहिए।
तो अब चलिए दोस्तों, हम इसके कवर में भी स्टेटर को सेट कर लेते हैं और इस प्रकार से हम इसके कवर में ठोकर लगाकर स्टेटर को बैठाते हैं। और अब हम दोस्तों इसमें यह स्प्रिंग भी लगा लेते हैं। अब दोस्तों हम इसके कवर को सेट करते हैं। दोस्तों मैंने पहले ही इसमें मार्क किया था, तो इसी मार्क को ध्यान में रखकर दोस्तों हम इसके स्क्रूओं को कसेंगे तो यह बड़ी आसानी से सेट हो जाता है और फ्री हो जाता है। तो देखिए फैन काफ़ी अच्छी तरह से स्मूथली घूमने लगा है। अब दोस्तों हम इसमें कैपेसिटर कनेक्टर को इस प्रकार से लगा देते हैं। कैपेसिटर कनेक्शन लगाने के बाद दोस्तों हम इसके कनेक्शन करेंगे। तो दोस्तों एक ब्लैक वायर और एक रेड वायर, इन दोनों को हम आपस में जोड़ेंगे तो यह कॉमन वायर बन जाता है। अब बचे हुए दोस्तों एक ब्लैक और एक रनिंग वायर को हम कैपेसिटर के दोनों कनेक्शनों में जोड़ देते हैं। तो देखिए यह रनिंग वायर को हमने इस प्रकार से कैपेसिटर कनेक्शन में जोड़ दिया है और यह ब्लैक वायर को भी इस प्रकार से हमने कैपेसिटर में जोड़ दिया है। अब दोस्तों हम इसे सीरीज लैंप के द्वारा चेक करेंगे कि फैन किस दिशा में घूम रहा है। तो एक वायर रनिंग पर और दूसरा कॉमन पर लगाते हैं तो फैन इस प्रकार से घूम रहा है। अब चलिए दोस्तों एक बार फिर हम आपको घुमा कर दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों फैन एंटी क्लॉक वाइज घूम रहा है। तो दोस्तों जब हम इसे ऊपर उठाएंगे तो यह क्लॉक वाइज घूमने लगेगा। यदि फैन दोस्तों उल्टा चलता है तो हम रनिंग कॉइल के वायर आपस में पलट देंगे तो वह सीधा चलने लगेगा। तो देखिए कनेक्टर में मैंने कनेक्शन कर लिए हैं। ऊपर यह कॉमन वायर, बीच में यह स्टार्टिंग कॉइल का वायर और नीचे यह रनिंग कॉइल का वायर है। दोस्तों इस प्रकार से हम इसमें सप्लाई वायर ऊपर नीचे देते हैं। अब दोस्तों हम इसे एक बार फाइनली टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए यह फैन काफ़ी अच्छी तरह से घूम रहा है, काफ़ी स्पीड में घूम रहा है, स्मूथली घूम रहा है। दोस्तों इस प्रकार से हम 6+6 30 इंच एल्युमिनियम वाइंडिंग से इस फैन की वाइंडिंग कर लेते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैंने इसका पूरा डाटा, पूरा प्रोसेस किस प्रकार से वाइंडिंग की जाती है पूरा आपको दिखाया है। तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें।